हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आपका जो चल रहा था Class-11th Physics में, वो हमारा अवकलन चल रहा था और अवकलन में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आज करा रहा हूं। भले ही प्यारे बच्चों दो तीन क्वेश्चन करा रहा हूं, लेकिन मेथड आपको अच्छे तरीके से समझना है। क्वेश्चन देखिए क्या दे के रखा है, y बराबर x square minus two x plus three के बिंदु जीरो थ्री पर खींची गई स्पर्श रेखा x अक्ष की धनात्मक दिशा में कितना कोण बनाती है। कोण निकालना है, थीटा निकालना है, मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल आप चिंता ना करें। एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में मतलब एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे। जैसे हमारे पास देके रखा है y बराबर x square minus two x plus three, आपको क्या करना है, एक्स के सापेक्ष अवकलन करना है। एक्स के सापेक्ष, एक्स के सापेक्ष क्या करने पर, अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर अवकलन कर दो प्यारे बच्चों, तो y है तो इधर हो जाएगा d y upon d x, इधर है d upon d x, x square minus two x plus three. Okay, इतना हो गया। ये आपने x के सापेक्ष अवकलन किया और आपने अवकलन का तो ढेर सारा वीडियो देखा। जी हाँ, बनता होगा प्यारे बच्चों। एक्स स्क्वायर का अवकलन कितना हो जाएगा, दो सामने आएगा और दो में एक घटेगा। ठीक है, यहां पर देखो x का अवकलन एक होता है, याद रखिएगा, तो दो कांस्टेंट है दो और x का अवकलन एक। जब भी अचर पद हो प्यारे बच्चों, तो अचर पद का अवकलन कितना होता है, शून्य होता है। कितना होता है, शून्य होता है। यानी आपका निकल कर आ गया d y upon d x equal कितना आ गया, दो एक्स, दो में घटाएंगे तो एक लिखने की जरूरत नहीं है, माइनस दो, ये हो गया। अब क्या बोला है, एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में, तो एक्स अक्ष का मान देखो जीरो है और वाई का मान कितना है, तीन, तो हम एक्स बराबर कितना रखेंगे, जीरो रखेंगे। तो जब एक्स बराबर कितना हो, जब एक्स बराबर जीरो हो, कितना हो, एक्स बराबर जीरो हो, तो d y upon d x दो गुणे जीरो माइनस दो कितना निकल कर आएगा, माइनस दो निकल कर आएगा फिर बच्चों, क्योंकि यहाँ पे आपका, यहाँ पे आपका देख सकते हैं दो में जीरो का मल्टीप्लाई होगा जीरो हो जाएगा, जीरो में दो घटेगा तो माइनस दो ही आएगा। यहां तक क्लियर है। अब देखो कोण निकालने के लिए आपको एक फार्मूला याद करना पड़ेगा। जो आपका टेन थीटा होता है ये होता है d y upon d x के बराबर, ये ढाल होता है प्यारे बच्चों d y upon d x. अब देखो टेन थीटा रहने दो और d y upon d x का मान कितना दे के रखा है, माइनस दो, और हमें क्या निकालना था, थीटा, तो टेन का पक्षांतर हो जाएगा तो टेन इनवर्स माइनस दो, यही आपका क्या है, आंसर है। क्वेश्चन कितना सिंपल था, आपने x के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन Differentiation कर दिया, अवकलन कर दिया, फिर जो बिंदु दे के रखा था, बिंदु से आपने x का वैल्यू फाइंड कर लिया। ये जो बिंदु जीरो तीन है, तो जब भी निर्देशांक दिया रहता है प्यारे बच्चों, तो पहला जो आपका पॉइंट है वो x अक्ष का है, जिसे जीरो है दे के रखा है मान, तीन जो है वो y अक्ष का है। तो x का हमने वैल्यू पुट कर दिया, d y upon d x निकल कर आ गया। इसके बाद tan theta का फॉर्मेट आपको पता ही है कि tan theta बराबर कितना होता है, d y upon d x आपने रख दिया, तो थीटा का मान निकल कर आ गया फिर बच्चों tan इनवर्स और ब्रैकेट में हो जाएगा माइनस टू। ये पहला क्वेश्चन हो गया। इसके बाद हम बात करेंगे दूसरे क्वेश्चन की। दूसरे क्वेश्चन में देखेंगे आप लोग, एक बुलबुले की त्रिज्या दो सेंटीमीटर है, यदि उसकी त्रिज्या एक बटे चार सेंटीमीटर प्रति सेकंड की दर से बढ़ रही हो तो उसका आयतन किस दर से बढ़ रहा होगा। क्वेश्चन में देके रखा है त्रिज्या बढ़ रही है, किसके साथ, समय के साथ त्रिज्या बढ़ रही है। समझिएगा, हल करते समय थोड़ा सा ध्यान भी देना पड़ता है भैया, क्या देके रखा है क्या फाइंड करना है। देखिए जरा, त्रिज्या देके रखा है बुलबुले की त्रिज्या, बुलबुले की त्रिज्या देके रखा है प्यारे बच्चों, दिया है, क्या दिया है, आर दिया है, कितना, दो सेंटीमीटर। उसकी त्रिज्या एक बटे चार सेंटीमीटर पर सेकंड की दर से बढ़ रही है, यानी त्रिज्या में परिवर्तन भी दिया है, D R upon D T समय के साथ बढ़ रहा है, कितना, एक बटे चार सेंटीमीटर पर सेकेंड। तो किस दर से आयतन बढ़ेगा, मतलब dv अपान dt निकालना है, समय के साथ आयतन में कितना परिवर्तन होगा उसे हमें फाइंड करना है। अब बताओ, एक बुलबुला, चूंकि बुलबुला कैसा होता है, गोला होता है, चूंकि बुलबुला गोले के आकार का होता है, गोले के आकार का होता है, होता है कि नहीं? चूंकि बुलबुला किस आकार का होता है, गोले का आकार का होता है, बुलबुला गोले का आकार का होता है, इसलिए आयतन भी बराबर कितना हो जाएगा, गोले का आयतन चार बटे तीन पाई आर क्यूब। अब बोला है बच्चा लोग dv upon D T, समय के साथ, समय के साथ आयतन में परिवर्तन, यानी टी के सापेक्ष क्या करेंगे अवकलन, भले यहाँ पे आर है, दोनों पे आर है, मतलब इधर टी नहीं है इधर भी टी नहीं है, लेकिन फिर भी हमको टी के सापेक्ष, टी के सापेक्ष अवकलन करने पर, टी के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन कर दो प्यारे बच्चों, भी है तो dv upon D T हो जाएगा, इधर भी d upon D T हो जाएगा, चार बटे तीन पाई आर क्यूब हो जाएगा। जो भी कांस्टेंट है उसे बाहर ले आओ, जैसे चार बटा तीन कांस्टेंट है उसे बाहर ले आओ तो कितना हो जाएगा डी अपान डी टी, और पाई भी है तो पाई बाहर ले आओ, d upon D T R cube.
अच्छा, यहाँ पे टी के रिस्पेक्ट में अवकलन हो रहा है और यहाँ पे आर है तो अवकलन तो हो नहीं पाएगा यार, तो क्या करें, इसको हम डी आर लिख दें तो आर के रिस्पेक्ट में हो जाएगा। जबरदस्ती का डी आर इधर भाग कर दिए तो डी आर गुणा कर देते हैं, अब तो कोई दिक्कत नहीं। डी टी कहाँ गया सर, डी टी नीचे ही है, परेशान होने की जरूरत तो नहीं है। अब चलो देखो कितना है, चार बटे तीन पाई हो जाएगा, आर क्यूब का तीन सामने आएगा, तीन में एक घटा दो तो आर स्क्वायर हो जाएगा अवकलन। D R upon D T एक बटे चार दे के रखा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखो जरा, चार से चार कटेगा, तीन से तीन कटेगा, कितना बचेगा pi R square, pi R square. और चूंकि आर का मान दो, दो रखा है तो दो का वर्ग और पाई यानी चार पाई आयतन यानी सेंटीमीटर क्यूब प्रति सेकंड। ये आपका आंसर आ गया, ये आपका आंसर आ गया, बिल्कुल सिंपल है। ये आपका क्या आ चुका है, आयतन में परिवर्तन, समय के साथ आयतन में कितना परिवर्तन हो रहा है। आप कहोगे सेंटीमीटर क्यूब कहां से आ गया सर, आयतन का होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, आयतन का होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, इसलिए सेंटीमीटर क्यूब, लंबाई भी चौड़ाई भी ऊंचाई भी सबका सेंटीमीटर होगा। और आपका टी का समय होता है तो सेंटीमीटर क्यूब बटे एस यानी सेकेंड हो गया। ओके, दोनों क्वेश्चन कंप्लीट। अगला क्वेश्चन देखिए प्यारे बच्चों, सेम क्वेश्चन है, थोड़ा सा मिलता जुलता क्वेश्चन मैं इसलिए करा रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चन आपने यदि कर लिया तो उससे सिमिलर क्वेश्चन आपको आना चाहिए। एक कण सरल रेखा में गति कर रहा है, तीस समय पर कण द्वारा चली गई दूरी x है जो निम्न संबंध द्वारा दी जाती है। मतलब x एक प्रकार से समीकरण देके रखा है, चार टी स्क्वायर धन दो टी। पहले आप क्वेश्चन में देखें y बराबर x के फॉर्म में देके रखा है, तो यहाँ x बराबर t के फॉर्म में दिया है, तो कुछ नहीं है भैया, t के सापेक्ष अवकलन करने की कोई दिक्कत नहीं है। बोल के रखा है t बराबर एक बटे दो पर कण का वेग ज्ञात कीजिए, ये क्वेश्चन है। इसके बाद हल करते हैं, क्या करेंगे हल, देखिएगा जरा क्या दिया प्यारे बच्चों, दिया है x बराबर कितना है four t square plus two t, ये x बराबर दे के रखा है। हमको t के सापेक्ष अवकलन करना है, t के सापेक्ष, t के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर, t के सापेक्ष अवकलन करने पर करिए जरा, करिए कितना हो जाएगा, x दे के रखा है तो d upon d t, x दिए ही प्यारे बच्चों, d upon d t four t square plus two t. देखो दोनों में अलग अलग कर देते हैं तो आसान हो जाएगा इसको समझना, कैसे अलग अलग करना। मतलब यहाँ पे प्यारे बच्चों निमंत्रण खाने जितने लोग आते हैं, हमारा ये डायलॉग ही है, उनको अलग अलग से है ना खाना खिलाओ बेहतरीन बैठा के, plus d upon d t, यहाँ पे आपका टू टी हो गया।
चार कांस्टेंट है भैया, चार कॉमन है, उसे बाहर ले आओ, चार बाहर ले आओ तो कितना बचेगा d upon d t t square, okay, plus दो बाहर ले आओ तो डी अपान डी टी और टी हो गया। जिस प्रकार से प्यारे बच्चों x के रिस्पेक्ट में अवकलन होता है, यहां पर t के रिस्पेक्ट में अवकलन हो रहा है, बाकी सेम है, कोई परिवर्तन नहीं करना है। तो जैसे प्यारे बच्चों टी स्क्वायर का दो सामने आता है और दो में एक घटा देनी, ठीक है, यहां t का अवकलन कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, t का अवकलन कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, तो चार दूना आठ टी धन दो हो गया। अब क्वेश्चन में देके रखा है t बराबर एक बटे दो रखना है, t बराबर एक बटे दो, t बराबर एक बटे दो पर कण का वेग, कण का वेग, देखो वेग जो होता है फिर बच्चों, ये जो वेग है वो d x upon d t, यानी समय के साथ दूरी में कितना परिवर्तन हो रहा है, x में कितना परिवर्तन हो रहा है, तो कितना देके रखा है आठ, टी का मान एक बटे दो धन दो, चार दूना आठ, तो कितना आ जाएगा चार धन दो, यानी प्यारे बच्चों चार धन दो कितना हो जाएगा छह इकाई, छह इकाई हो गया, ठीक है। तो ये आपका सिंपल क्वेश्चन था और ऐसे ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे जिसे आप आसानी से कर सकते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए, सेम क्वेश्चन है ना, एक गुब्बारा जो गोलाकार है, चर त्रिज्या रखता है, त्रिज्या के सापेक्ष आयतन में परिवर्तन निकालना है, ठीक है। तो माना मान के चलते हैं, माना थोड़ा सा, माना गोले की त्रिज्या आर है, माना गोले की त्रिज्या कितना मानोगे प्यारे बच्चों, स्मॉल are, तथा आयतन कितना मानकर चलोगे, आयतन भी है। माना गोले की त्रिज्या स्मॉल are तथा आयतन कितना है, भी है, इतना मान आप मान सकते हो, माना गोले की त्रिज्या स्मॉल are तथा आयतन भी है। तब गोले का आयतन कितना होता है, तब गोले का आयतन कितना हो, गोले का आयतन चार बटे तीन पाई आर क्यूब, यानी भी बराबर आ गया चार बटे तीन पाई आर क्यूब, यानी भी बराबर आ गया चार बटे तीन पाई आर क्यूब. बोल के रखा है आयतन में परिवर्तन समय के साथ, ठीक है। तो दोनों पक्षों में टी के सापेक्ष, दोनों पक्षों में टी के सापेक्ष अवकलन करने पर, टी के सापेक्ष अवकलन करने पर, चलो भाई साहब कर दो अवकलन, तो कितना हो जाएगा d v upon d t, और इधर हो जाएगा डी अपान डी टी चार बटे तीन पाई आर क्यूब।
चार बटे तीन पाई आर क्यूब, यहाँ तक क्लियर है बच्चा लोग। आगे देखो चार बटा तीन पाई कॉमन ले लो, डी अपान डी टी हो जाता है आर क्यूब हो जाता है। अब आर क्यूब हो गया भाई साहब, आर क्यूब तो हो गया, लेकिन आर के रिस्पेक्ट में यहाँ अवकलन नहीं है, आप क्या करें? हमने सारे मेथड बताए हैं, ऐसा कोई भी मेथड नहीं है जिसको हमने इलेवेंथ क्लास में नहीं बताया। तो इसको हम क्या कर देते हैं, आर कर देते हैं। क्यों? आर के सापेक्ष आपने जबरदस्ती कर दिया सर, ले ना तो जितना भाग के उतना गुणा, डी टी कहाँ गया तो डी टी नीचे ही है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहां पर जो है आर का प्यारे बच्चों क्या हो जाएगा, अवकलन हो जाएगा। देखिएगा जरा, चार बटे तीन पाई है, आर क्यूब का जो अवकलन हो जाएगा तो तीन सामने आएगा और तीन में एक घट जाएगा, ठीक है। और फिर यहां पर देखो क्या बोलो, जबकि त्रिज्या कितना है, त्रिज्या आपका प्यारे बच्चों पांच सेंटीमीटर है। तो यहां पर D R upon D T नहीं दे के रखा है प्यारे बच्चों, तो रहने दो, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखो चार बटे तीन, तीन से तीन कट गया तो चार pi R square D R upon D T. ये त्रिज्या में परिवर्तन भी हो सकता है, त्रिज्या में वृद्धि भी हो सकता है। अब आर का मान देके रखा है चार पाई, आर का मान देखा पांच, और यहां पर D R upon D T को लिख सकते हैं त्रिज्या में परिवर्तन, त्रिज्या में परिवर्तन, ठीक है। आंसर कितना आ जाएगा, पचम पच्चीस चौको सौ पाई, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड त्रिज्या में परिवर्तन, क्या हो जाएगा, त्रिज्या में परिवर्तन, त्रिज्या में परिवर्तन। ये आपका आंसर आ चुका है। इतना आप लोग कंप्लीट कर देंगे, ये आपका क्या है, आंसर है। और ऐसे क्वेश्चन और भी मिलेंगे प्यारे बच्चों जिसे आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, शेयर करें और ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, वंदे मातरम।